वेल्कम बेक तो मैं चैनल दीपमाला एंट्रेटेंटमेंट वेल फैंस आज आपकी लिए है एक गुड नियूस जी हाँ इसे गुड नियूस ही कहेंगे क्यूंकि डेफिनिटली जब आप इसे सुनेंगे तो आपको भी एक गुड नियूस वाला फील देने वाली है जी हाँ दो चलिए स्टाट करते हैं अपनी खबर के बारे में आपको बताते हैं जसका कर रहे हैं आप बेस अबरी से इंतजाब जैसा की बार-बार ये बाते सामने आई कि सहनाज ने सिदार्थ से अपने प्यार का इद़ार तो कई बार किया है लेकिन सिदार्थ ने नहीं किया सिदार्थ हमेशा शेहनास को अपनी फ्रेंड ही बताते आए हैं एक अच्छा दोस्त बताते आए हैं जी हाँ हमने इस बारे में आपको पहले भी बता चुके हैं और आज इस खबर पर लगती है मोहर और ये खबर होती है पकी हमने आपको पहले भी बताया था कि हमें ये को हम पक्का करते हैं आपके सामने क्योंकि आप में से कुछ लोग होंगे जो अभी भी कह देंगे कि नहीं ये तो सिर्फ अटकले हैं और सिदार शेहनाज से नहीं प्यार करते पूरे शोशल मीडिया पर फिलहाल ट्विटर पर ये खबर चाहि हुई है कि सिदार शेहनाज को हैं हमने इस बात को पुक्ता करने की कोशिश की और इस बात के जड़ में जाने की कोशिश की की पूरे जो ट्विटर है उस पर क्यों ऐसा चाया हुआ है शोशल मीडिया पर की सिदार शेहनाज से प्यार करते हैं वैल ये हमें पता तो है लेकिन आपके लिए जब खबर ला था ताकि आपको विश्वास हो जाए तो हमने इस खबर की तह में जाने का फैसला किया और हमने कोशिश की इसके बारे में पता लगाने की तो जब हमने इसे पता लगाया तो हमें सूत्रों के हवाले से जहां से हमने पता किया है हमें नाम लेना सक्त मना है लेकिन हमने जो पता की है वो बिलकुल पक्की और सच्ची है जैसा कि आप जानते हैं कि बिग बॉस के हर सीजन के बाद होती है पार्टी तो इस सीजन के बाद भी हुई थी एक पार्टी बिग बॉस 13 के बाद जिसमें सलमान, सिदार, शेहनाज और बाकी सभी कंटेस्टेंट भी शामिल थे तब वहाँ पर उस पार्टी में सलमान ने सिदार से पूछा क्या तुम इस लड़की से सच में प्यार करते हो तो सिदार ने इसके जवाब में कहा हाँ मैं इससे बहुत प्यार करता हूँ तब सलमान ने आगे बढ़ते हुए कहा कि ये लड़की बहुत ही सही है तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छी है और तुम इसका हमेशा ध्यान रखना और इसका दिल कभी मत दुखाना ये कहते हुए सलमान आगे बढ़े और सिदार से हाथ मिलाया और दोनों ने एक स्मायली वाला जेस्टर दिया और ये बात हमें वहीं किसी जुड़े हुए सूत्र से पता चली है और ये बात बिलकुल पक्की है कि सिदार शेहनास से करते हैं बहुत प्यार हाला कि अब इस तो सिद्धार्ट जब बिमार पड़े थे बिक बोउस में तो उनका पूरा ध्यान शेहनाज नहीं रखा था में आ जाती थी और उन्हें रोकती थी वहीं बिग बॉस से बाहर आकर भी उन्होंने मुझ से शादी करोगे में भी अपनी पूरी लोयल्टी रीखाई और वो पल-पल बिग बॉस में उनके साथ रही ये सब चीजे काफी हैं शेहनाज से प्यार करने के लिए और अभी की बा आपको जरूर पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो हमारे चैनल को कीजे सब्सक्राइब आगे भी ऐसी ही अच्छी और पक्की खबरों को देखने के वीडियो को कीजे लाइक और कॉमेंट करके बताईए कि आपको कैसा लगा सिद्दार्थ का शेहनाज से ये प्य प्यारे इजहार करना वेल तिल देन बॉट